नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि बकाया डीए एरियर के संबंध में केंद्रीय कर्मचारियों को जल्द मिल सकती है न्यूज। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर है। बताया जा रहा है कि जल्द ही उनका बकाया महंगाई भत्ता उनको मिल सकता है जो पिछले 18 महीने से बकाया है। खबर है कि जनवरी 2022 की सैलरी के साथ भत्ता भी दिया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार केंद्र सरकार की पिछली योजना 18 महीने से लंबित महंगाई भत्ते को जनवरी 2022 में जारी करने की है। गणना के अनुसार इस साल 2 लाख रुपए डीए बकाया है। ऐसे में डीए बढ़ने पर केंद्र सरकार के कर्मचारियों का वेतन अपने आप बढ़ जाएगा। महंगाई भत्तों में तीन प्रतिशत की वृद्धि के साथ केंद्र सरकार के कर्मचारियों का कुल डीए चौंतीस प्रतिशत होगा। इसका मतलब है कि अठारह हजार रुपये प्रति माह कमाने वाले केंद्र सरकारी कर्मचारियों को सालाना महंगाई भत्ता तिहत्तर हजार चार सौ चालीस रुपये मिलेगा। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट के अनुसार केंद्रीय मंत्रिमंडल अपनी अगली बैठक में निर्णय लेने की योजना बना रहा है। आपको याद दिला दें कि केंद्र सरकार ने पिछले साल अक्टूबर में डीए और डीआर को 17 प्रतिशत से बढ़ाकर 31 प्रतिशत कर दिया था, लेकिन अभी तक उसका बकाया नहीं मिल पाया है। रिपोर्ट के मुताबिक केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पिछले 18 महीने से लंबित डीए बकाये के लिए एक मुफ्त निपटान राशि का प्रस्ताव किया है। अनुमान के मुताबिक लेवल वन के कर्मचारियों का बकाया डीए ग्यारह हजार आठ सौ अस्सी रुपये से सैंतीस हजार पाँच सौ चौवन रुपये तक हो सकता है, जबकि लेवल तेरह के कर्मचारियों के लिए यह एक लाख चौवालीस हजार दो सौ रुपये से दो लाख अठारह हजार दो सौ रुपये तक हो सकता है। केंद्रीय मंत्रिमंडल जल्द ही डीए एरियर का फैसला ले सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।